Ram Ram ji. किताबें तो मैंने बहुत सारी पढ़ी, ये देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं पूरा गठरी किताबों की, देख रहे हैं ना। एक ये भाई भतेरा मैंने किताबें पढ़ी, ठीक है, पर एक ऐसा किताब मेरे हाथ लगा है और आप मानेंगे नहीं। ये देखिए, ये मैंने कोई भी कंपनियां फोर्ड देख रहे हैं ना, फोर्ड है क्या है, मारुति क्या है, हर चीज़ मतलब, पर ऐसा कोई किताब नहीं लगा जिसके बारे में मैं आपको बताऊं। पर एक ऐसा किताब हाथ लगा है जो हमारे स्पेशल मैकेनिक भाइयों के लिए है कि जो भी मैकेनिक भाई सेंसर और वायरिंग से डरते हैं, अब उनको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें सेंसर कैसे टेस्ट करें, चाहे 2 पिन का हो, 3 पिन का हो, वायरिंग हो, एक नॉर्मल मल्टीमीटर से इस किताब के द्वारा बताए गए फार्मूले से चेक कर सकते हैं। जब किताब नहीं थी तो सोचता था यार सेंसर को, वायरिंग को टेस्ट करने का बड़ा झंझट होता था, बड़ा झमेला लगता था। तो मैंने ऑनलाइन देखा तो ऑनलाइन में कुछ टेस्टर बता रहे थे 2-3, उस टेस्टरों का रेट पता किया तो भाई 17,000 रुपये का बता रहे थे।
सत्रह हज़ार पाँच सौ के आएँगे तीनों।
मैंने नहीं लिया, उतना ज़्यादा नहीं लगा।
अच्छा ठीक है। ये कहाँ से कहाँ से बात कर रहे हो आप?
चलो मान लिया हमने टेस्टर खरीद भी लिया, तो हम क्या तुक्का भिड़ाते रहेंगे, इस वायरिंग में कितना वोल्टेज आ रहा है, इसमें कितना वोल्टेज आ रहा है, उससे कुछ होगा तो नहीं, फार्मूला चाहिए। अब मान के चलिए 2 पेन है, एक 10,000 रुपये का है, एक रुपये का पेन है। कोई सवाल आपको दे दिया जाए हल करने के लिए, आपको फार्मूला नहीं पता है, आपको 10,000 का पेन दे देंगे तो हल कर देंगे क्या? नहीं हल कर पाएंगे। यदि फार्मूला पता है तो आपका 1 रुपये पेन भी उस सवाल को हल कर सकता है। सेम टू सेम ऐसे ही है, 17,000 रुपये का हम टेस्टर ही ले लें और हमें फार्मूला पता ना हो तो कोई फ़ायदा नहीं है। एक डेढ़ दो सौ रुपये वाला मल्टीमीटर ले लें और यदि फार्मूला हमारे पास हो तो बहुत ही आसानी से सेंसर और वायरिंग को टेस्ट कर सकते हैं। इस किताब की मदद से जान सकते हैं कि कौन से सेंसर में कितना वोल्टेज आना चाहिए, कितना रेजिस्टेंस होना चाहिए, वायरिंग में कितनी वैल्यू आनी चाहिए, यदि नहीं आ रही है तो ख़राब क्या है, जो ख़राब है उसको चेक कैसे करें, उसका चेक करने का तरीका क्या है। बहुत आसानी से फॉल्ट को फाइंड आउट कर सकते हैं। फार्मूला है ये, मूल मंत्र है ये वायरिंग और सेंसर का। और इसमें इतनी बारीकी से बताया कि सेंसर के 3 वायर हैं, तो एक वायर में कितना वोल्टेज आना चाहिए, दूसरे में कितना सिग्नल आना चाहिए, तीसरे में कितना ग्राउंड आना चाहिए, मल्टीमीटर का एक तार किधर लगेगा, दूसरा तार किधर लगेगा, इतनी डिटेल में तो एक उस्ताद ही बता सकता है, वरना ये किताब बता सकती है, उसके अलावा कोई नहीं बता सकता। आइए जान लेते हैं किताब में क्या-क्या है। बहुत पहले हम ये वायरिंग पे काम कर रहे थे, इंजन की वायरिंग के बारे में, कि टोटली अभी थोड़ा सा बीच में छोड़ दिया था मैंने, पर एक नई हिम्मत आ गई ये किताब के आने से, देख सकते हैं। तभी किताब में भी जान लेते हैं, इसकी छोड़ी मैं इस पे काम करूंगा, अब इसके हिसाब से मैं काम करूंगा इस पर। अब इस किताब में जान लेते हैं सबसे पहले कि क्या-क्या है, क्या अच्छा है, क्या बुरा है।
श्रीगढ़ साय मुकेश चंद्र गौड़ मैंने लिख दिया था, ये मैंने नाम लिखा था अपना। जानते हैं कोई भी किताब खरीदता हूँ, बड़ा इंटरेस्ट है मेरे को किताबों में, तो फिर मैं उस हिसाब से। अब देखिए इसमें सेंसर टेस्टिंग का कैसे है, crank sensor test, cam sensor, mass air flow, boost pressure, speedometer, ABS sensor, accelerator pedal, rail pressure, DRV valve, knock sensor, engine coolant, O2 sensor, इतने तो सेंसर टेस्टिंग का डेटा है इनके पास। अब समझ जाइए कितना गजब का। स्विचें जो है, brake pedal switch, clutch switch, दो स्विच का चेक करने का तरीका है। इस वालों को कैसे, EGR वाला, सोलेनॉइड वाल, फ्यूल metering वाल वालों को भी चेक कर सकते हैं। ये multimeter को कैसे टेस्ट कर सकते हैं, कि multimeter को कैसे चला सकते हैं, डीसी वोल्ट पे कैसे, कनेक्टिविटी पे कैसे, रेजिस्टेंस कैसे चेक कर सकते हैं। सेंसर का टेस्टिंग का crank sensor, delco point, ignition coil, ABS, DRV, injector, ये सेंसर कैसे टेस्टिंग कर सकते हैं। वायरिंग के अंदर वोल्टेज किस तरीके से आते हैं, voltage testing, ground checking, signal checking ये कर सकते हैं। ओबीडी के जो 16 पिन है टोटल डिटेल में बताया इन्होंने कि 16 पिन क्या है, वो कैसे कैसे किस में कितना वोल्टेज आता है क्या है। Can low can high दोनों के बारे में, तो can low can high के बारे में ये देखो कितनी डिटेल में बताया। Relay 4 pin 5 pin main relay भी टेस्ट करने का तरीका बताया है। स्कैनर को कैसे चलाएं, स्कैनर का फंक्शन क्या है, उसके कोड कैसे आते हैं, वो सारी चीज़ डिटेल में। डायग्नोसिस फिलॉसफी दिया हुआ है इन्होंने कि फॉल्ट कोड कैसे रीड करें स्कैनर के साथ में, एक्चुअल रीडिंग क्या होनी चाहिए वो डिटेल में है। यहाँ देखो CRDI system starting point है, डिफरेंट वाल और सेंसरों के बीच का डिफरेंट बताया इन्होंने। अब हम स्कैनिंग करते हैं उसमें ओपन सर्किट का कई बार आता है, तो जो स्कैनिंग करते हैं जो भी हमारे पास फॉल्ट कोड क्रिएट होके आते हैं उस फॉल्ट कोड के एरर कोड देखना लास्ट में क्या लिखा हुआ होता है, वो सारा इस पर डिटेल में चर्चा किया है इस किताब में इन्होंने। Open circuit, short circuit, circuit high, circuit low, reference voltage, input signal, output signal, bank one, bank two, sensor voltage above upper limit, below lower limit, injector circuit open, circuit range performance, sensor high और low frequency, CTR sensor control circuit, fault code read. तो फॉल्ट कोड के बारे में पूरी डिटेल में बताया। अब ये देखो जैसे इन्होंने सारे सेंसरों को यहाँ डिटेल में दिया हुआ है, डेटा दिया हुआ है। अब जिक्र कर लेते हैं कि क्रैंक सेंसर का देखो ये डेटा है, बहुत आसानी से पढ़ना होता है सावधानी से। दो वायर क्रैंक सेंसर को कैसे टेस्ट करें, ठीक है, और ये थ्री वायर के, के सेंसर को कैसे टेस्ट करें, कहाँ ग्राउंड, कितना वोल्टेज, कितना डीसी, कितना ग्राउंड आना चाहिए टोटल, बड़ी डिटेल में इन्होंने एक एक चीज़ बताया हुआ है विद फॉल्ट कोड के साथ में। ये देखो ये जो फॉल्ट कोड है ना, आपके आते हैं ना फॉल्ट कोड, तो इस फॉल्ट कोड के साथ में आपको क्या क्या कैसे कैसे प्रिकॉशन रखने हैं, क्या तैयारी रखनी है, कितना डेटा आता है, सारा चीज़ इसमें किताब में यही जिक्र किया हुआ है। और मैंने किताब भाई देख सकते हैं, अब जैसा कि ये मैंने यहाँ से लिया हुआ है। अब आप एक्सीलेटर पैडल पोजीशन सेंसर के बारे में देख लीजिए, जितने पॉइंट है सब पे क्या वोल्टेज आने चाहिए, उसके ग्राउंड क्या आने चाहिए, इसकी connectivity open circuit open connector में कैसे होते हैं। देख रहे हैं ना कितनी डिटेल में इन्होंने सारा कुछ मेंशन किया इस किताब में। और मैं दिखा दिया, सारे मैंने पढ़ाई किया है। ये देखिए मल्टीमीटर से कैसे टेस्ट करें आपका, मल्टीमीटर किधर लगाएं, कौन सा प्रोब किधर लगाएं, काला पीला नीला, एकदम हिंदी में लिखा है, बिल्कुल देसी भाषा में, और तीन भाषाओं में है, हिंदी, इंग्लिश और पंजाबी, देख सकते हैं नहीं। तो ग्राउंड वोल्टेज कैसे चेक करना है, किधर किधर मल्टीमीटर लगाना है, इतना डिटेल में तो कोई नहीं बता पाएगा यार, बहुत डिटेल में है, एक उस्ताद ही के सिवाय और कोई नहीं बता पाएगा, इतना हिंदी में लिखा हुआ है टोटल, हिंदी इंग्लिश। और देखो कैसे मैंने पढ़ाई किया है, जितना लाल पीला का मार्का लग रहा है ना वो सब मैंने पढ़ाई किया है टोटल। तो ये है, और कार और ट्रक दोनों से रिलेटेड है। अब आइए जान लेते हैं कि ये किताब मेरे हाथ लगी कैसे और आपको भी कैसे मिल सकती है। तो मैं बता देता हूँ, बहुत सारे लोग मेरे से मिलने के लिए आते हैं, कोई सेब की पेटी लेके आता है, कोई आम की पेटी, एक भैया गुड़ पूरा एक बोरा गुड़ लेके आ गए थे। बहुत सारा लोग टूल गिफ्ट देता है। ये पाजी आए थे पंजाब से, उन्होंने मेरे को ये किताब गिफ्ट दिया, किताब गिफ्ट करा। और तीन चार दिन तक तो ऐसे रखा रहा, मैं छुट्टी किया उस दिन मैंने किताबें सोचा खोल के देख लूँ, इतना सीरियस नहीं हुआ था उस टाइम में, लेकिन जब किताब खोल के देखा तो ओए होए क्या जान थी किताब के अंदर। अब आपको भी कैसे लेना है, तो मैंने भी, मेरे को भी लेना था, मैंने ये जी जिक्र किया उनसे भी कि ये किताब मेरे को भी लेना है, कैसे लिया जाएगा। तो उन्होंने बताया था कि किताब के पीछे एक नंबर है, देख सकते हैं ना ये नंबर, इस नंबर से आपको किताब मिल जाएगी। मैंने किताब, मैंने भी फ़ोन किया तो पता चला ये सोलह सौ पचास रुपये की किताबें हैं, एक एक किताब सोलह सौ पचास रुपये की है। तो मैंने काफ़ी देर सोचता रहा, बोला यार सत्रह हज़ार रुपये का मल्टीमीटर खरीद रहा था, इससे बढ़िया तो एक किताब ही खरीद लेता। तो मैं चूँकि हमारे जो स्टाफ के जितने वर्कर्स हैं, लड़के हैं, उनको सबको एक एक देना चाहता हूँ, तो मैंने भी छः के समथिंग किताब जो है ना ऑर्डर किया हुआ। तो ये भी जानना कई बार ज़रूरी हो जाता है कि आखिर ये किसने बनाया, क्योंकि अभी मार्केट में अवेलेबल नहीं है, धीरे धीरे अवेलेबल होगा। अभी इन्होंने तैयार किया, तो ये हैं सर आ, जगजीत सिंह सर हैं, और ये सर हैं जो जी, तो पंजाब में इनका वर्कशॉप भी है खुद का, और ये इन्होंने किताबें लिखी हैं ये, और जो भी एक्सपीरियंस शेयर किया है रियलिटी में एक जिसे इलेक्ट्रीशियन का पता नहीं है, मैंने एक वीडियो में बोला था कि वो मिस्त्री क्या जिसको इलेक्ट्रिक का पता ना हो, इलेक्ट्रीशियन का, तो वो अधूरा है।
जगजीत सिंह। अवतार सिंह जी।
लेकिन ये किताब आ जाने से मुझे नहीं लग रहा अधूरापन अब रहेगा। बहुत बारीकी से एक एक सेंसर के बारे में डिटेल में बताया गया है इस बुक में कि क्या है अच्छा क्या है बुरा। बाकी तो मैं अपडेट करता रहूँगा, जितने भी फॉल्ट कोड करूँगा, खासकर इस बुक से करूँगा तो अपडेट जरूर करूँगा आपको कि हाँ यही बुक से मैंने ये फॉल्ट कोड दूर किए हैं।
हाँ जी नमस्कार, मैं Jagjit Singh from high tech ecm repair training centre Punjab Khanna. तो आज मैं स्पेशल मुकेश जी के पास आया हूँ इनको एक गिफ्ट देने। पहला गिफ्ट इन्होंने इंडिया के अंदर और इंडिया के बाहर लोगों को, जो हमारे टेक्नीशियन हैं, उनकी सेवा की है बहुत ज़्यादा काम ट्रेनिंग देने में, क्योंकि कभी भी हम लोग कहीं भी मैकेनिक को मुश्किल आती है तो सबसे पहले इनकी वीडियो यूट्यूब पे आएगी। तो मेरी ये दिली इच्छा थी कि मैं इनका thank you करके आऊँ और इनको मेरी बुक, जो कि मेरा चैनल भी है उस पर भी नहीं मैंने दी, मैं बहुत छोटा सा हूँ, छोटे से मेरे सब्सक्राइबर हैं, तो पहले मैंने इनको गिफ्ट की। इनका धन्यवाद जो इन्होंने हमारे गिफ्ट को स्वीकार किया। Okay, thank you.
किताब मेरे को काफ़ी अच्छी लगी और काफ़ी बेसिक चीज़ है इसमें। एक उस्ताद जो पाँच साल हम लगाते हैं सीखने के लिए, वही सारा निचोड़ इसमें है, ठीक है। और इसको परचेज करना हो, ख़रीदना हो तो भाई किताब पे ही नंबर है, ये नंबर पे आप फ़ोन करके नंबर को और पास में करके और क्लिक कर दो इस पर, भाई इस किताब को आप लोग बात कर लेना, परचेज कर लेना, जैसे भी करना है, ठीक है भाई। तो ओके, थैंक यू भाई, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ओके, थैंक यू.